साथियों, आप देख रहे हो कि हम शांतिपूर्ण तरीके से सीएम साहब के गांव से और भरतपुर उनके आवास तक बाइक रैली करना चाह रहे थे एकदम गांधीवादी तरीके से, और सम्माननीय भजन लाल जी के माता पिता के चरणों में हम ज्ञापन देना चाह रहे थे, लेकिन आप देख रहे हो कि सरकार किस तरीके से इन बेरोजगारों के साथ अत्याचार करी है। हमारे भाइयों को जबरदस्ती मारा पीटा जा रहा है, उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई हैं और उनको थानों में बंद कर दिया गया है। लेकिन हम झुकने वाले नहीं है। अब हम फिर अटारी गांव जा रहे हैं, हमको मार दो पीट दो, हम यहीं पे मर जाएंगे, लेकिन हम जाने वाले नहीं, झुकने वाले नहीं है। आप ये देख रहे हो ये सरसों के खेतों में हमको डूबना पड़ रहा है। ये कैसा लोकतंत्र है? ये कैसे संविधान में क्या किसी को अधिकार नहीं है? बाबा साहब अंबेडकर के संविधान में सभी को अधिकार है अपनी बात शासन के समक्ष रखने का, तो किस तरीके से अत्याचार हो रहा है? भारतीय जनता पार्टी सरकार कान खोल के सुन लो, ये लोकसभा चुनाव में भी ये आगे ये आवाज जाने वाली है कि आप किस तरीके से हम एक रोजगार मांग रहे हैं। अगर आपको राजीव गांधी नाम से दिक्कत है तो अटल युवा मित्र बना दो, लेकिन हमारे पेट पे लात मत मारो। सम्मानीय भजन लाल जी, हम निवेदन करने के लिए आए, लेकिन आप उस तरीके से हमारे साथ कुठाराघात करो जैसे पाकिस्तान से कोई आतंकवादी आया है। लेकिन अब झुकने वाले नहीं है। अब हम अटारी के गांव वालों के चरणों में जाके पड़ेंगे, हम रुकने वाले नहीं है। सभी भाइयों से निवेदन है पूरे राजस्थान के समस्त सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक संगठनों से कि ये किसान मजदूर के बेटे हैं, इनके संघर्ष की लड़ाई में साथ दो। ये हम एक नौकरी मांग रहे हैं, नौकरी के सिवा हमें कुछ नहीं है। हम किसी भी तरीके का कानून हाथ में नहीं ले रहे, स्टूडेंट है पढ़ने वाले, हम सिर्फ न्यायप्रिय और एकदम शांतिवादी गांधीवादी तरीके से शांति रैली की हम मांग कर रहे थे, वो हमें को पूर्ण नहीं करने दी जा रही है। लेकिन हम अब पैदल यहाँ से जो है अटारी गांव में जा रहे हैं। सम्मानीय भजन लाल जी, आपसे निवेदन है कि इस तरीके का आप ये माहौल क्रिएट मत करिए। हम तो सिर्फ एक रोजगार मांग रहे हैं और इस तरीके से हम तिरपन दिन से हम शहीद स्मारक धरने पे बैठे थे, हमारा धैर्य जवाब दे गया है, हमारा भाई राजकुमार गुप्ता शहीद हो गया है और कितने राजकुमारों को मारना चाहते हो तो हम मर जाएंगे, क्योंकि बेरोजगारी बहुत बुरी होती है। वैसे मारने को आपने हमको रोडों पर भटकने के लिए छोड़ दिया है, तो भूखे प्यासे मर जाएंगे, लेकिन रोजगार हम लेके रहेंगे, हम झुकने वाले नहीं है। सभी साथी हमको ज्यादा से ज्यादा इस, इस न्यायप्रिय लड़ाई में साथ देने के लिए आवाज बुलंद करें।